ओम स्यंति हमारा समर्पित जीवन कितना महान है भगवान जब इस धरा पर आए तो उन्होंने याद दिलाया बच्चे तुम भगती करते बाप को कहते थे हे प्रभू जब आप इस धरा पर आओगे हम आप पर वलिहार जाएंगे अब मैं आगया हूँ अपना वाइदा पूरा करो भगवान के ये वचन सुनकर अब तक कई हजार आत्माएं अपने जीवन को प्रभू अरपित कर चुकी है इस रेष्टकारिये में इस दिव्यकारिये में जो सेवावा स्वयम करने आए हैं युग परिवर्तन कल युग को सत युग में बदलने आए हैं इस महानकारिये में कितनी आत्माओं ने अपना सर्वस्व समरपित कर दिया सचमच महान है नमन युग्य हैं वो महान आत्माएं जिनोंने भगवान को पहचान कर उसको पाकर अपना सर्वस्व बलिहार कर दिया तो ये समरपन जीवन सचमच बहुत सुंदर है बस सोचना ये है जब हमने सब कुछ समरपित कर दिया तो अब इसका पूरा फायदा उठाएं कहीं हमारे अंदर मेरा पन न रह जाए सबसे सुक्सम समरपन ता मेरे पन की ही है चाहे हमारे पास किसी सेवा के अंदर की जिम्मेदारी है चाहे किसी डिपार्टमेंट को हम समभालते है हमें ये ये समझना है हम निमित है मेरा कुछ भी नहीं है ये सब बाबा का है उसने हमें सौप दिया है जैसे सिरिमत भगवत गीता में कहा है प्रजा पिता ब्रह्मा ने यग रचकर ब्रान्नों को कहा हे वत्सो तुम इस यग की समाल करो इस यग से देवताओं को प्रसंद करो और देवताएं तुम्हें मन इच्छित फल प्रदान करेंगे तो बाबा ने ये यग रचकर हम वत्सों के हातों में सौप दिया बच्चे अब इस यग को सफल करो इसको निर्विघन बनाओ और जो देवकुल की आत्माएं यहां आती हैं तुम उनको त्रप्त करो वो तुमें सब कुछ देते रहेंगे तो ये समर्पित जीवन सचमच अती प्रसंद निये है अनु करनिये है मेरा कुछ भी नहीं है ये गुड फिलिंग एक बहुत सुन्दर प्रेक्टिस हम सभी के लिए प्रस्तुत कर रहे हैं जो कुछ भी आप अपने घर में लाओ मानलो आप कपड़े खरीद कर लाए बाबा के आगे रख दो बाबा का कमरा आपके पास होगा बाबा के आगे रख दो समर्पित करो आप अनलाए खरीद कर बाबा के आगे रख दो बाबा ये तुमको अर्पित है आपको सेलरी मिली आप धन लाए बाबा के आगे रख दो बाबा ये आपको समर्पित है और भी कोई चीज भोजन आपने बनाया उसको बाबा को अर्पित कर दो बाबा ये आपको अर्पित है अब हम आपकी ओर से खाएंगे आपकी ओर से वस्त्र पहनेंगे आपके धन से हमारी पालना होगी तो बाबा आपकी इन भावनाओं के अनुरूप आपका सब कुछ सुईकार कर लेंगे और फिर अपने अंदर ये गुड फीलिंग बढ़ाते चलना है कि हमारी पालना तो स्वयम भगवान कर रहे हैं उसी के धन से हमारी पालना हो रही है उसी के अन से हम भोजन खा रहे हैं उसी के दिये हुए वस्त्र हम पहन रहे हैं उसी का दिया हुआ घर हम योज कर रहे हैं ये समरपन भाव हमें बहुत उच्च स्थिती में ले चलेगा इससे वह सुन्दर अनुभुती होंगी मेरा पन समाप्त होता रहेगा और बाबा का ये परिवार बन जाएगा बाबा अपने परिवार की अपने बच्चों की स्वयम केयर करेगा उनकी समहाल करेगा तो आज सारा दिन समरपन भाव मन में धारन करते हुए हम एक बहुत सुन्दर अभ्यास करेंगे और वो है फरिष्टा सुद्देवता बनने का अपने तीन स्वरूप सामने देखेंगे मैं ब्रहमन मेरी एक साइड में मेरा देव स्वरूप खड़ा है तुसरी साइड में देखेंगे फरिष्टा स्वरूप खड़ा है मैं आत्मा इस ब्रहमन तन से निकल कर अपने फरिष्टे स्वरूप में प्रवेश कर लेती हूँ, फील करें मैं फरिष्टा हूँ, फिर उस देह से निकल कर मैं अपने देव स्वरूप में प्रवेश कर लेती हूँ, फील करें मैं देवता हूँ, फिर इस देव स्वरूप से निकल कर मैं पुने ब्राह्मन देवता की देह में, ये खेल करेंगे, बहुत आनन्द आएगा, ऐसा खेल हर गंटे में यदि एक बार भी कर लिया जाए, तो सारा दिन माना आनन्द से भरपूर रहेगा, ओम स्यंति!